क्या होगा अगर टाइम आपके लिए स्लो चलने लगे आप इस चीज का किस किस तरीके से फाइदा उठाएंगे क्योंकि ऐसा ही होता है जैंग बू के साथ तो हमारी इस कहानी के शुरुआत होती है एक CCTV ओफिस से जहां एक लड़का पर्द कमरे में भी संग्लासे दगा कर ब तुरंथ ही पुलिस को इनफोर्म कर देते हैं जब तक वो लोग उन चोरों को ट्रैक कर पाते वो उनकी नजरों से निकल जाते हैं किसी को भी चोरों का कोई सुराक नहीं मिलता पर वो नया चश्मवाला इंप्लोई सब को एक वीडियो दिखाता है जहां चोर एक गली में नजर आ रहे थे और इस इंफरमेशन की मदद से पुलिस उन चोरों को पकड़ लेती है हमें हाँ पता लगता है कि ये लड़का यो जैंग बू है जिसे आखों में एक प्रोब्लम है जिस वजा से वो हर चीज को स्लो मोशन में देख पाता था और इसलिए वो उन चोरों को भी भागते हुए देख पाया इसके बाद हमारी ये स्टोरी पास्ट में जाती है जह हम देखते हैं कि जैंग बू फिस्थ क्लास का स्टूरंट है और वो अपनी चाइल्ड हुट बेस्ट फ्रेंड बॉंग सू मी के साथ एक रेस में हिस्सा ले रहा था और वहीं से जैंग विजन इक्विटी नाब की एक रेर आई डिसीज है जिस वज़ा से उसकी आँखें सब कुछ स्लो मोशन में देखती है और अपनी स्योरी को साबित करने के लिए डॉक्टर एक बेस्बोल बहुत तेज स्पीड से जैंग बू की तरफ फेंगता है जिसे वो बहुत अराम से कैच कर लेता है डॉक्टर कहते हैं कि उसे हर वक्त काला चश्मा लगा कर रखना होगा जिससे उसकी आँखों को थोड़ा अराम मिले जैंग बू के इस डिसोर्टर के बारे में पता लगने के बाद पैसा कमाने के लिए उसके डैड दूसरे देश चले जाते है ताकि वो अ वहीं दूसरी तरफ हर वक्त काला चश्मा लगाने की वज़ा से उसे स्कूल में बुली भी किया जाता था धीरे धीरे अब जैंग बू अपनी फ्रेंड सुमी से प्यार करने लगा था पर जैंग बू के साथ रहने की वज़ा से सुमी भी दूसरे बच्चों द्वारा जैंग होने लगी थी जिसकी वज़ा से उसे जैंग बू का साथ छोड़ना पड़ता है अब जैंग का कोई दोस नहीं था जिस वज़ा से वो चाहता था कि उसकी आखें अब पूरी तरह से ही खराब हो जाए जो करने के लिए वो हर वक्त टीवी देखना शुरू कर देता ह उसकी आखों पर तो इससे कोई फरक नहीं बढ़ता पर उसे सूपर हिरोस के नाटक देखने की लट लग जाती है जैंग उन सभी सूपर हिरोस को बहुत ध्यान से देखता और उन जैसा बनने की पूरी कोशिच भी करता था लेकिन कभी बाहर नहीं जाता था ज़्यादा प उनकी मौत के बाद जैंग बू की लाइफ में कोई भी मर्द नहीं बचा था पर तब उसे डॉक्टर स्योग की याद आती है जब वो उसे मिलता है तो डॉक्टर उसे बाहर निकल कर पैसा कमाने की सला देते है जिसके लिए जैंग बू अब CCTV सेंटर में काम करने लगा था द्रामस की याद आ जाती है बस फरक सिर्फ इतना है कि इस ड्रामा में सभी लोग अपनी लाइफ के में एक्टर से एक शाम उसके साथ काम करने वाला इंप्लोई ब्योंग सू उनके बोस से जैंग के बिहेवर के बारे में बात करता है वो कहता है कि जैंग सारा टाइम नहीं करता वो अपने बोस को कहता है कि आज से वो जैंग का ख्याल रखेगा क्योंकि जैंग एक बहुत ही टैलेंटेड लड़का है अगले दिन से ब्योंग जैंग के पास बैठना शुरू कर देता है और काम के वक्त उससे बात करने की कोशिच भी करता है पर जैंग उसके ये सबी बातें अजीब लगती है पर वो उससे कभी नहीं पूछता कि तुम ऐसा क्यों करते हूँ ब्योंसू जैंग से बात आगे बढ़ाने के लिए पूछता है कि क्या तुम्हारी कोई गल्फरण है और इस बात से जैंग को सुमी की याद आ जाती है अगले ही दिन जैं कि वो उसका करज अपना घर बेच कर चुका दे जैंग यहां सब कुछ देख तो रहा था पर वो वहां की दिदे बात नहीं कर पाता अब वो अपने CCTV सेंटर से रोज सुमी को देखना शुरू कर देता है उसे सुमी का पूरा टाइम टेबल ही याद हो जाता है सुमी एक योप के बाहर लाकर रख देता है रास को सुमी उस वोफे को नोटिस तो करती है पर बेना जादा कुछ सोचे उस पर बैट जाती है अगले दिन बारिश के कारण वो बस्टो पर ही फच जाती है तो जैंग ब्योंग के साथ वहां पहुँच जाता है और ट्रामा के हीरो की तरह उसके सर पर चाता कोदेता है पर सुमी ये देखकर उसे बच्वत् तमीज कह resumes कर वहां से निकल जाती है जैंग सुमी को कैसे impress करें ये पता करने ब्योंग के साथ SEN. दोक्टर स्योग के पास जाता है जहां डोक्टर उसे सुमी को फ्लावर जैने को कहते हैं अगले तिन सुमी एक ओडिशन देने के लिए घर से निकलती है पर वो काफी लेट हो चुकी थी इसलिए उसे रास्ते में ही खड़ा होकर ट्रामा ओडिशन के लिए गाना गाना तो वो जैंक से कहती है कि फूलों की जगा अगर तुम जहर लाती तो जादा अच्छा होता ये कहकर सुमी जब वहां से जाने लगती है तो जैंक बू उसके पुराने दोस्त के रूप में अपना इंट्रोड़क्शन देता है पर वो कहती है कि वो वोंग सुमी नहीं ओ सु आ रही थी तो वो जैंक से ही अपने शॉपिंग बैक्स उठवा लेती है जब वो वापिस जाने लगता है तो सुमी उससे पूछती है कि वो वोंग सुमी को क्यों ढून रहा है तब वो बताता है कि वो बॉंग सुमी से प्यार करता है एक दिन जैंग जब सुमी को CCTV कैमरा से देख रहा होता है तो सुमी को एक फोन आता है जिसमें पता लगता है कि सुमी म्यूजिकल ट्रामा में सेलेक्ट हो गई है सुमी अपनी सेलेक्शन की बात सुनकर बहुत खुश हो जाती है और वहीं पर नाशने लगती है जिसे देखकर जैंगबू भी खुश होता है सुमी उस रात एक रेस्टोरेंट में अपनी सेलेक्शन का जशन मनाने जाती है जहां वो बहार खड़े जैंगबू को भी देख लेती है और उसे भी अंदर अपने पास बुला लेती है सूमी जैंग बू को अपने गाने की स्क्रिप्ट दिखाती है जैंग बू स्क्रिप्ट पढ़कर उसे कॉंग्रेचुलेट करता है और सूमी को भी अपने स्लो मोशन वाले टैलेट के बारे में बताता है रेश्टोरेंट में वो सभी लोग एक गेम खेलते हैं जहां जैंग बू की तरफ सभी तेजी से चमच फेकते हैं और वो सभी को कैच कर लेता है जैंग बू अगले दिन सूमी के घर के बाहर चक्कर लगाता है प्योंग सूय देखकर समझ जाता है कि वो सूमी के घर के रास्ते को याद कर रहा है रात को जब सुमी अपने काम से वापिस आती है तो जैंग भू भी उसका वहाँ इंतजार कर रहा होता है वो तोनों साथ महीं आगे बढ़ते हैं बातों बातों में सुमी को पता लगता है कि जैंग CCTV सेंटर में काम करता है और वो हर वक्त लोगों को देख सकता है जैंग भू और सुमी दोनों स कोफिशोप के आगे रुख जाती है जहां सुमी उसे बताती है कि उसे इस कैफे के ओनर पर क्रश है वो बहुत अमीर है और उसके पास इक बड़ी गाड़ी भी है जैंग भू को कैफे ओनर से जलन होने लगती है वो सूमी को इप्रस करने के लिए कार में उसे घुमाने का फैसला करता है वो अपने ओफिस में सभी से पूछता है कि अगर किसी के पास कार है तो वो उसे थोड़ी दिर के लिए कार दे दे मगर उनके ओफिस में किसी के पास भी कार नहीं होती अगले दिन काम से लोटते हुए सूमी बहुत खुश होती है मगर तभी उसका सामना उसके करशदार से हो जाता है जो उसे धमकाता है कि अगर उसने उसके पैसे नहीं लोटाए तो वो उसे चोट भी पहुँचा सकता है मगर इससे पहले वो कुछ करता जैंक बू और ब्योंसू वहाँ आकर सूमी को बचा लेते है जब जैंक वापिस अपने ओफिस में आता है तो सूमी सीसी टीवी कैमरा के आगे खड़कर प्यार से जैंक बू को ठेंक्यू कहती है शाम को वो लोग एक पार्क में मिलते हैं और काफी बाते करते हैं जैंक सूमी से पूछता है कि अगर उसे कार मिल जाए तो वो क्या करेगी सूमी उसे बताती है कि वो रोस कार में बैठ कर समंदर के किनारे जाना पसंद करेगी जैंग बू को कार तो नहीं मिलती पर वो एक लोकल बस में ट्रैवल करके उसके ड्राइवर को अपना दोस्त बना लेता है उसने CCTV कैमरा में देखा था कि वो ड्राइवर रोज रात को अकेले ही बेसबॉल खेलता है तो जैंग बू भी एक राद उसके साथ खेलने पहुँच जाता है जैंग बू बार-बार उसे हैल मांगता है जिससे वो बस ड्राइवर मांच जाता है वो अगले दिन बस टॉप से सुमी को पिक करके समंदर दिखाने के लिए निकल पड़ती है ये सब देखकर सुमी भी जैंग को पसंद करने लगती है सी देखने के लिए उन्हें बुसांग जाना था मगर रास्ते में ही उन्हें पोडर पुलिस रोक लेती है क्योंकि एक लोकल बस दूसरी शहर में अंडर नहीं कर सकती सुमी पुलिस वाले से लड़ने लगती है पर बेयोंसू सब कुछ समालता है जैंग बू की सारी मैनत खराब हो जाती है और उन्हें बिना सी देखे ही वापिस मुणना पड़ता है अगले दिन CCTV सेंटर का बोस सब को बताता है कि शहर में लड़कियों के गायब होने के केसिस बढ़ रहे है इसे उन सब को बहुत अलर्ट रहना होगा तब ही जैंग बू देखता है कि सुमी एकदम ही CCTV कैमरे से आगे गायब हो जाती है वो डर जाता है और भाग कर उसी जगा पर जाता है जहां पता लगता है कि सुमी ने उसके साथ मजा किया था वो जाना चाहती थी कि क्या वो उसे बचाने आएगा या नहीं इसके बाद सुमी जैंग बू का चश्मा उतार कर उसे किस कर लेती है सुमी जैंग बू को अपने घर के अंदर आने को कहती है पर जैसे ही वो खुद अंदर जाती है तो देखती है कि उसका करशदार पहले ही वहाँ बैठा था और उसे सारा समान बिख्रा दिया था इन सब चीजों की अवाज सुनकर जैंग बू सुमी के घर की दरब भागता है पर उसकी आखे दुन्दला जाती है और वो वहीं पर भेहोश हो जाता है करशदारों के जाने के बाद वो दोनों वहाँ बैठ कर बाते करती है जब वो दोनों मिलकर करशदारों का बिखरा हुआ समान समेटते है तो जैंग बू को वहाँ से कुछ पेंटिंग्स मिलती है जो कि उसने अपने बच्पन की दोस मौम सुमी के लिए बनाई थी वहाँ पर सुमी बताती है कि उसने अपनी असलियत इसलियत चुपाई थी ताकि जैंग बू उसे बच्पन के रूप में ना पहचान कर उसके इस रूप से प्यार करे ये सुनकर जैंग बू तो शान्त रहता है पर सुमी उन पेंटिंग्स को देखकर स्माइल करती है अगल बू को इस बात का पता था कि वो कुछ समय बाद अंदा हो जाएगा इसलिये वो जहां भी सफर करता था अपने रास्तों के स्टेप्स काउंट करके याद कर लेता था एक तरफ जहां जैंग को अपने अंदे हो जाने की टेंशन थी तो दूसरी तरफ सुमी को अपने कर्ज भी होता है तब ही वहां काम कर रही एक लेडी अपलोई को एक कार पर शक होता है जो बहुत देर से वहां चकर लगा रही थी कार का नंबर चेक करने पर पता लगता है कि वो एक भागे हुए किटनेपर की कार है ये देखकर वो लोग पुलिस को इंफॉर्म कर देती है पर वो एक कार से टकराकर गिर जाता है उसका दोस्त ब्योंग सू ये सब देखकर उसकी मदद करने के लिए निकलता है यहां हम देखते हैं कि सूमी के आगे एक अंजार आदमी खड़ा होता है मगर इस से पहले वो सूमी को कहीं ले जा पाता जैंग बू वहां भाग कर आकर सूम को बचा लेता है मगर वो एक बड़े ट्रक से भी टक्राने से बाल-बाल बचता है पुलिस वहां आकर सूमी को पूछताज के लिए ले जाती है और जैंग बू वहां अकेला रह जाता है बेयोंसु वहां आकर अपने दोस्त का हाथ पकड़ता है जैंग अपनी खराब हो ज की थी एक दिन सूमी जैंग बू को अपने फेवरेट कोफी शोप में देखती है बगर जैसे ही वो उसे हैलो करने के लिए अपना हाथ ऊपर करती है वो जैंग बू के हाथ में एक वोकिंग स्टिक देखती है वो यह देखकर बहुत दुखी हो जाती है सूमी जैंग बू का सारे रास्ते पीछा करती है जिससे वो एक आर्ट गैलरी के आगे पहुच जाती है अंदर जाने पर हम उस आर्ट गैलरी में सुमी की ही पेंडिंग्स देखते है और जैंग बू को कहते हुए सुनते है कि बने ही उसकी आखों से उसे कुछ नहीं देखता मगर सुमी उसे हमेशा याद रहेगी अगले दिन फिर सुमी जैंग का पीछा करती है मगर आज जैंग बू उसे महसूस कर लेता है और उसे पूछता है कि आज वो कहा जाना चाहती है ये सुनकर सुमी उसे हग कर लेती है और ये फिल्म यही पर खत्ब हो जाती है दोस्तों आपको ये फिल्म की एक्स्ट्राइशन कैसी लगी हमें कमेंट करके जुरूर बताना साथ ही साथ और भी आची इंटरस्टिंग मुवीज की एक्स्ट्राइशन देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अब मिलेंके आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए अलविदा